झारखंड का Ramgarh जिला और Ramgarh की खूबसूरत वादियों में है पतरातू डैम, जहां पर्यटकों का आना जाना लगा रहता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनी वर्मा और मैं आज पतरातू डैम की सैर पर आपको ले जाने वाला हूं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को अवश्य दबा लें। Ramgarh जिला मुख्यालय से 30 किलोमीटर दूर है खूबसूरत पतरातू डैम। इस डैम का निर्माण पतरातू थर्मल पावर स्टेशन को पानी की आपूर्ति के लिए किया गया था। डैम के बगल में ही है पतरातू लेक रिसॉर्ट सेंटर, जहां पर पर्यटक आसानी से पहुंच सकते हैं। यह रिसोर्ट सेंटर सुबह 10 बजे से लेकर संध्या के 4 बजे तक खुला रहता है। प्रति व्यक्ति 20 रुपया टिकट दर लिया जाता है। लेक के बगल में ही बच्चों को खेलने के लिए मनोरंजन के साधन उपलब्ध हैं। यहाँ पर फिल्मों की शूटिंग होती रहती है। पतरातू डैम नलकारनी नदी पर बनाया गया है। इस बांध की कुल क्षमता इक्यासी वर्ग मील है। यह एक बहुत ही खूबसूरत पर्यटन स्थल है, जहां पर पर्यटक सालों भर आते रहते हैं। यहाँ पर खोरठा, भोजपुरी आदि फिल्मों की शूटिंग होती रहती है, जबकि स्थानीय कलाकारों द्वारा भी गाने की शूटिंग की जाती है। इस बांध को नलकारनी बांध भी कहा जाता है, जो पहाड़ों पर बने खूबसूरत अस्केरनी और सर्पिन तरीके के कारण सुंदर दृश्य को दिखाता है। यहाँ पर पर्यटक बोटिंग का मजा ले सकते हैं, जिसके लिए शुल्क लिया जाता है। एक बोट का किराया लगभग साढ़े चार सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये लिया जाता है। आप बोटिंग करते हुए एंजॉय कर सकते हैं, यहाँ का सुंदर दृश्य को निहार सकते हैं। जाड़े के दिनों में यहाँ पर प्रवासी पक्षियाँ आते रहते हैं, जो डैम की खूबसूरती को चार चांद लगा देते हैं। यह देखने के लिए पर्यटक भी काफ़ी संख्या में पहुँचते हैं। भाग दौड़ भरी ज़िंदगी से दूर अगर आप अपने पूरे परिवार के साथ पिकनिक मनाने के लिए पतरातू डैम जाना चाहते हैं तो आपके लिए यह बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि यहाँ आप पिकनिक मनाने के साथ पतरातु घाटी का भी आनंद ले सकते हैं, जो खूबसूरत है और यह टेढ़ी मेढ़ी सड़कों से होकर गुजरती है। यहाँ आप सड़क मार्ग से भी आ सकते हैं, जो Ramgarh से 21 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। निकटतम railway station Patratu railway station है, जो देश के सभी प्रमुख शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। जबकि अगर आप हवाई मार्ग से आना चाहते हैं तो निकटतम हवाई अड्डा बिरसा मुंडा हवाई अड्डा है, जो।